सो वेलकम गाइस, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आपके पास कोई भी realme कंपनी का फ़ोन है और उस फ़ोन को दोस्तों आप जो है format करना चाहते हो, रीसेट करना चाहते हो, फैक्ट्री डाटा रीसेट करना चाहते हो, तो कैसे करोगे? इसके लिए सिंपली आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है, नीचे को आना है, यहाँ पे मिलेगा एडिशनल सेटिंग, यहाँ पे आना है और सबसे नीचे को आना है, यहाँ पे मिलेगा बैकअप एंड रीसेट, यहाँ पे क्लिक करना है। और जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे मिलेगा रीसेट फ़ोन, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे सबसे नीचे मिलेगा इरेज ऑल डाटा, ठीक है, यानी रीसेट फैक्ट्री सेटिंग, तो इस पर क्लिक करना है और जो भी आपका स्क्रीन लॉक है उसे यहाँ पे डालना है। अब दोस्तों जो भी आपकी ईमेल आईडी, गूगल आईडी होंगी सभी यहाँ पे शो हो जाएंगी, अपना लिख के रख लीजिए क्योंकि वो भी दोस्तों साथ में डिलीट हो जाता है सारा डाटा, ठीक है। तो इरेज ऑल डाटा पे फिर से क्लिक करना है और एक बार फिर से क्लिक करेंगे। अब दोस्तों सक्सेसफुली आपका फ़ोन यहाँ पे स्विच ऑफ हो जाएगा। अब जब ऑटोमेटिक format हो जाएगा, रीसेट हो जाएगा, ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से अपने फ़ोन को रीसेट कर पाएंगे।